हेलो बच्चो, आप सभी का पावन की टिहास के कक्षा में शुअगत है और मेरे साथ पढ़ेंगے आप अपनी टिहास के पुछ तक भारती टिहास के कुछ विशे है अरे सर ये कौन है अरे ये वही है पावन सर ही है ये हालत हो गई इन दो वर्षों में जब से कौविड चला है चलिए आप मुझे लगातार सब्सक्राइब कर रहे हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यावाद और इसका फाइदा ये होगा कि आप तक मेरी वीडियो सबसे पहल ये वीडियो कैसे लेगे उसके बारे में लिखना अवस्य ना भूले चलिए अध्याय 9 में राजा और विभिन विरितांत ये पहला भाग आप तक आ चुका है पहले भाग को अगर आपने ध्यान से सुनागा उस पर सपन्दित साथ प्रशन है जल्दी से फाइंड ओड करत दीसरा है पांच राजबंसों में विभाजी था पांच राजबंस अगर मैं थोड़ा सा बताऊं नाम उनके तो वो थे आहमद नलगर गोलकुंडा विदव बिजापूर विदर और बरार ये पांच थे तो पताईए सबसे पहले यस उनको क्या कहा जाता था बाहमनी राज बिल्कुल सही है फिर चौथा था पानिपत का प्रतम युद कब हुआ 21 अपरेल 1526 सिस्वी को और बाबर का उत्तरा धिकारी बाबर के बाद कौन बैठा भी राजब्दी के वर वो तुनका बेटा हुमाईू 1540 से लिके 45 सिस्वी तक किसने सासन किया 1540 क्या हुमाईू नही नहीं भाई उसके बाद हुमाईू को हरा दिया गया था 1540 में और कौन बैठा सेर सहसुरी जिसने सेर को मारा था सात्मों है मिवाड का सासा करो थे राणा सांगा या दिखना राणा सांगा क्लियर हो गया चलिए अब आज के जो हमारे दूसरे भाग के जो विशे हैं वो भ चलिए हुमाईू की हुमाईऊ 1530 लेख सेर कर 1540 यह भारत की राजगति के बात्शाह की गत्दी पर बैठे ठीक है पुरवर्ती इस समय पर इनके पीटा बावर ने सासन किया और लेकर अकवर से पहले सीरसा सुरी ने सासन किया जनम हुआ इनका काबूल में निधन हुआ इ इन्दाल ये तीनों के तीनों जालसाज थे इसका साथ कभी नहीं देते थे और बावर ने अपने रहते ही इन्हें भी जो है काबुला लाहॉर का सासन दे दिया था और हुमाईयों ने भी इनके प्रती बहुत विनमबरता का भाव रखा जिसके कारण इसे जो है तकलीफ और इस परकार से इन्हें निर्वाशित होना पढ़ था भारत वर्शे ये इसके पर अपने साना भी बनाई और उसके बाद इन्हें काबुल और कंधार को जीता और इसके पशाच 1555 इसमी में ये भारत वर्श लोटर यहां पर सिरसा सुरी के उतरा दिकारी थे उनको इन्ह और आगरा के उपर अधिकार का लिया 1556 में और 56 में इनकी यहां पर मृत्तिव हो जाती है माना जाता है कि वो हमेशा किताबां में खोई रहते थे यहां कहते हैं अपने जो उन्हें एक बुस्तकाले स्थापित किया था वहां से बाहर निकलते हैं और पड़ियों में लड़कडा के यह गिर जाते हैं और इस परकार इनके मृत्ति हो जाती है अब हमाईयों को भारत क्यों छोड़ना पड़ा जल्दी से पता कर लेते हैं सबसे पहले जालसाज भाई निकम में भाई जिसकी बात हम कर चुके दूसरा हमाईयों का द्यालू सभाव यह विनमबर सभाव था जब कभी भी बात है गुजरात के सासों को उन्हें जब और उनको खतम नहीं किया जिस परकार से जब वो वापस आए तो फिर से उनने उनके शत्र को परादीकार कर लिया तो यह द्यालू सभावी इनके लिए जो है अर्चन थी तीसरा था सराब और अफिम का सेवन बहुत ज़्यादा ये अपनी विजय जैसे ही करते था अगर हम बंगाल की विजय के बाद करते हैं बंगाल में ये जो है विजय हासिल करते हैं सिरसा सोरी केंगेज पर लेकर वहाँ पर ये उनको उस विजय वे इतने खुशी हो जाती है इनको कि वो अफिम और सराब में मर्सत हो जाते है और बाद में जो सिरसार सोरी उनके उपर आकरमन किया गया तो, किसने किया था, बहादुर साथ है उस समय जो है गुजरात के सासक तो, उनके उपर जो है जब आकरमन किया तो, चीताड के सासक ने इनसे जो help मागी, साहेता मागी, किसे? हुमाईयों से, लेकन हुमाईयों ने नहीं दी और साईद अगर जब पहुमाईंके जुर्त हुई अगर जित्तोड का सासों को उने समय रहते इस तरह के सेवा दिए होती तो वो भी उनको सेवा दे सकते थी जब सेवा से विरिद लड़ रहा था तो ये भी कारण था उनके हार का का विरिद समय पर कारवैने का कारना Serkhran जो की बिहार का एक क पर नर भी घुशित कर दिया गया तो उसने 35 से लेकर 36 सिस्वी तक जो बंगाल पर अधिकार जमाना सुरू कर दिया था जब जो हुमाईयों दूसरे युदो में व्यस्त था तो उसने उस समय 35-36 में अपनी सक्तियों को बढ़ा लिया था तो इस कारण उसको भी उसके विरु याद किया जाता है सेरसासुर को पर शासिन के बारे में वो बाद में पढ़ेंगा रहा जब शेव को 1540 इसमें पुरवर्ती के तौर पर थे हुमाईयों उसके बाद जो हुत्रा वर्ती के तौर पर उनके जो बेटे थे इसलाम सासुरी वो सासक बने जनम होग चादा सो अकवरा जो स्तापीत हुआ सासा राम में और यह बहुत ही खुब सूरत है इसके बारे में बाद में चर्चा करेंगा संतान जो है इसलाम सासुरी पिता का नाम था मियन हसन खान सूर और धरम था इसलाम चलिए प्रारंबिक जीमन जादा पढ़ लिया हमने असली नाम था इ तो इनके जो पिता की जो है दो पत्निय थी जहां से आठ बच्चे थी अब बात का लेते हैं सेरसा सूरी ने पहले बावर के लिए एक सैनिक के रूप में भी काम किया थी इसकी बात में कर चुका हूँ भी बिहार में राज्यपाल ये नुक्त कर दिये गए थे बावर के सासंकाल में तो इस परकार से बावर का काफी हाथ था सेरसा सूरी को बनाने का लेकिन जैसे ही उसके बेटे आए हमाईउ आए उन्हों देखा हमाईउ में जादा जो है वो काबलित नहीं है तो इसलिए जो है उन्होंने क्या करना अपनी सक्ति बढ़ाना सुरू किया और इस परकार सोतंतर सासक के तौर पर जो है वो अपनी तेहरियां सुरू कर दी थी ठीक है अब सेर खान की उपादी से उसे समानित किया जाता है इस लड़ाई के पशाद कनौस के लड़ाई के पशाद के क्लियर हो गया तो बात कर लेते हैं आगे अब सेर सासुरू की खूवियां भी आती है और उसका प्रसासिन पहले खूबियों के बारे में कि क्या खूबी थी में दिकिए एक सांदार रणनितिकार जब भी युद होते हैं तो रण में एक रणनिती तियार की जाती है और उसी के अगर शांप kisses back बड़ा कम होता है कोई व्यक्ति जो है अगर विकट कीपर हो जाए बॉलर हो जाए और बैट्समेन हो जाए ना तो सोने पर सुहागा हो जाए तो वैसे ही थे सेरसा सुरी यह हर जगा फिटते सेनापती के तौर पर भी और परसास के तौर पर भी तो 40-45 तक केबल मत्र पांच वरस्रों में जो इनने ने सासन किया जो नगरिय वरस्ता थापित करी जो सेने अपर सासन ने थापित किया उसमें थोड़े बहुत परिवतन के साथ बाद में मुगल समराटों के ने खासतार पर अकवर ने जो है उसे जारी रखा तो कहीं ना कहीं खुबी थी उस सेरशाह स अब दूसरी बात कि सिरसा स्थोरी ने विशाल grand truck road का निरुपान याद रखना ये ये सा शक्ति जिस ने grand truck road का निरुपान करवाय था कहाँ से कहाँ ? कोलकाता भारतवस के पशिमर जो मंगाल है उसके राधनी के नाम है कोलकाता तो कोलकाता से लेकर पिशावर कहां पाकिस्तान में जाकर है तो देखे इतना लंबा रोड बनाना उस समय ये अपने आप में बड़ी बात थी और वो इसलिए क्योंकि दूरदर्शी था उसको पता कि रोड बनाना इससे क्या होता है भाई विकास होता और विकास होगा तो क्या होगा इसका खजाना भरी होगा के जो जा रहा है पतिक तो इस परकार से ये दूसरा कार या पिर तीसरा आता है पहला रुपईया याद रखना दुनिया में या भारतवर्श की हिस्ट्री में पहला रुपईया स्थापित करने वाला कौन था भई सेरसासुरी था उसने ना केवल मिस्टर धातु के बलकुल सोने अरचांदी के इस रुपईया भी स्थापित की है क्लियर हो गया और रुपईया आज देखिए स्थितिका है कि भारत पाकिस्तान नेपाल सिरलंका इंडोनेशिया मौरिशस और माल दीप में रुपईया नाम की करन्सी जो चलती है अगर दूतकान हुआ सेरसासुरी का रुपईया क्लियर हो गया अब आता डाक प्रनाली का विकास देखिए डाक प्रनाली का विकास ये भी एक अदभुत प्रनाली थी जिसने जो आज भी स्थापित है 21 स्थादी में भी स्थापित है लेकिन उस समय गैर राजय परियोजना में इसका संचालन किया जाना इसको इसकी आज्या मिलना पहले क्या होता था कि राजा ही राजा के लिए या राजा घराने या राजा से स्वंदित जो भी चीज़े होती थी केवल उसी लिए डाक पर नाली जो प्रसली थी आम आदमी के लिए नहीं होती थी पहली बार सेरसा सुरी ने आम आदमी के लिए खास तोर पर जो व्यपारी लोग थे उनके लिए ये खुल दिया डाक घर पर ना ली और उससे क्या हुआ और भी फाइदा हुआ व्यपार में कि सेरसा के मकवरे को देखर ऐसा लगता है कि बाहर से वह मुस्लिम था और अंदर से हिंदू था क्योंकि इसकी बनाने का तरीका बाहर की जो सैली है वो मुगले ही सैली है बाहर की सैली लेकिर अंदर जो है वो हिंदू तो सैली को अपनाया गया है तो इस परकार से ये सेरसा स प्रवंद को स्थापित किया था याद रखना उसमें थोड़ा बहुत परिवतन के साथ ही यह अकवर के सासनकाल में, जहांगीर साह जांता किये चलता रहा है, इसी तरह से चलता रहा है, तो बड़ी बात है, किंद्रिया सासर प्रवंद intentions किंद्र में सरकार, जहां राजा बै साधिकारी वो खुद होता था, सबसे बड़ा निया धिश भी वो खुद ही होता था, उसके बाद कोई नियालय स्थापित नहीं था, क्लियर हो गया, उसकी अदालत अंतिम अदालत होती थी, तो सारी सक्तिया उसके हाथों में थी, क्लियर हो गया सुल्तान, लेकिन उसने अप तो भी दिवाने वजारत कहा जाता था जो वित विभा का प्रमुखे होता था और आएविया का इशाप रखता था पूरे समराजय का फिर दिवाने आरिज यह होता सैना का प्रमुख अधिकारी सैना का सबसे बड़ा अधिकारी तो इस परकार से उसको कहा जा जा दिवाने आ इंदर की खबरें देते रहते हैं दिवाने कजा न्याय मंत्री तो इस परकार से ये परमुख मंतरी उसमें हुआ करते थे हो गया अब बात करते हैं सरकार देखी सरकार क्या था भी सरकार जैसे हाँ सरकार कौन से सरकार है भी बीजेबी की सरकार की फलानी सरकार है था भी उसमें सरकार प्रांतों को बोला जाता था प्रांत नहीं बोलते थे ठीक है राज्यों नहीं बोलते थे जैसे हिमाचल राज्यों हो गया भई राज्यों को उसमें कहा जाता था सरकार सरकार सेरसासूरी क्या कहा जाता था सरकार और सेरसासूरी ने अपने समराज्यों को अच्छे तरह से सुचारू रूप से चलाने के लिए 66 अलग अलग हिसों में बांटा था सरकारों में बांटा था 66 सरकारों में बांटा था और यहां पर दो बड़े अधिकारी होते थे एक होता था सिक्दार ए सिक्दारान जैसे आज के CM है आज के CM है उसी तरह से जो है वो सिक्दार ए सिक्दारान होता था जियादखना सिक्दार ए सिक्दारान सांति कायम करना साही अदेशों को लागू करवाना ये इसका मुख्य कारे होते थे और फौसदारी मुकदमों का निर्ने देना ये जो है सरकार में सबसे बड़े जो है वो क्या होते थे जजबिका कारे भी करते थे तो फौ्जधारी मुकदम का निर्णाय भी यही देते थे उसके बादा मुणुशिफान ये लिगान इकठा करना और दिवानी मुकदम का निर्णाय देखिए आप बोलेंगे सर ये کیा होता फौजधारी और दिवानी तो समझ लिए इस बात को फौजदारी मुकदमे होते हैं जो आप चोरी करते हैं डेकाती करते हैं इस तरह का काम करते हैं तो वो कहला जाते हैं फौजदारी मुकदमे वो फौजदारी में आते हैं लेकिन भूमी से रेटेड अगर भूमी से सबंदी कोई कार है कोई किसी परकार का जो है वो आपस में विवाद है तो उन्हें कहा जाता है दीवानी मुकंदमेद ठीक है तो दीवानी मुकंदमेद में जो मुन्सिफे मुन्सिफान सुनता था और फौजदारी जो है सिक्दारे सिक्दारान हो गया अब तीसरा आता परगने भी अब जो है सरकार के आगे जो है बांट देखे सरका के दो अलगले प्रतिनी दी जो होते थे उसी तरह से आगे भी जो है जो जीला या परगने होते थे उनमें भी इसी प्रतिनी दी होते थे सिर्फ नाम में थोड़ा परिबरतने क्या एक है सिक्दार यहां था सिक्दार यहां सिर्फ सिक्दार और यहां था मुंशिफ है मुंश होता है क्लिए रहे है एक और अधिकारी गेल उसे क्लरक भी क्या उसे रहे होता हुठ जाता है कंब्त Pale कुन या दखना कलर को क्या का जाता था कार कुन ना मदलें वही तरीके वही हैं तो आगे बात कर लेते हैं गाउं का परवंदा सबसे चोटी इकाई होती थी वो गाउं का प्रवंद होता था गाउं के प्रवंद में सबसे जो बड़ा अधिकारी होता था या गाउं का जो मु कुद किया होता है पटवारी का कार्य क्या होता है जिमीन का हिसाब किताब रखना किसके पास कितनी जिमीन है कितना वहां से जो हकार आ रहा है वशूल किया जा रहा है यह सारी का जो है वो पटवारी कार्य करता था मुकदम उसमें सहायता करता था हो गया भी पांच वाता नि न्याय परवंद भई न्याय परवंद जो है इतना जोड़दार था माना जाता है कि सिरसार सुरी के समय में जो है जो न्याय ववर्ष्था थी वो सबसे उस्तम सर तरह की बड़ी उच्ची quality की थी यह कह सकते हैं यह कहता जब न्याय करता था तो यह मानता कि न्याय जो है सबसे बड़िया धार्मी का कारे है देखिए जब न्याय को अपना धार्मी का कारे या धर्म के साथ जोड़ दिया जाया तो इससे बड़ा पुन्य का कारे नहीं होगा आजकल क्या हो रहा है कि लोग जो है इस धर्म को भूल गए उन न्याय को धर्म के साथ ने जोड़ते हैं वो पैसा कमाते है और न्याय जो किसी तरफ चले दा कोई दिक्कत नहीं है और एक फिलम देखी होगी जिसमें बताता है जज कि हम में पता होता है पहले दिन से ही कि भाई कौन सच्चा है कौन जूटा है लेकिन हम वेट करते हैं कि कब तक जो है कि जूटा जो सच्चा हो जाए यही प्रक्रिया जादा कर होती है हिंदुस्तान में और इसलिए है इस ववस्ता को कोई ठीक नहीं करना है कोई भी पार्टी आ जाए लेकिन नियाय ववस्ता में कुछ सुधार नहीं लेना जाता है क्योंकि उनकों मालूम है इसी का फाइदा उठाते हुए हम इस देश के उपर राज कर रहे है अन्याय तरीके से गलत तरीके से तो ये नियाय का होना बहुत जुरूरी है और ये समझा था किसने सेरसासूरी ने याद रखना सेरसासूरी ने उसने कहा भी नियाय सबसे बढ़िया तरीका है धार्मिक बनने का या धार्मिक कारे करना था और इसलिए चाहे वो सासक वर्ग से सबंदीत हो चाहे वो क्रिशक वर्ग से सबंदीत हो बरावर का हिसाब रखता था ऐसा नहीं था आज की विवर्ष्था में जो उन्चे लोग है उनके लिए कुछ न्याय लग है और छोटे के लिए न्याय लग है अगर हिमाचल की देख लीजे आप तस्विर अभी कुछी दिन चार पांच दिन पहले जो है आपने तक गुडिया हत्यकांड हुआ था और उसमें बड़े बड़े लोगों को सजा मिल गई लिकर किसे बचाने के लिए एक चिरानी कुछ चिरानी होता ने बड़े बचाने वाला भाई उसको बचाने के लिए जो है वो DSP नहीं भाई डि आई जी तक उसको बचाने में लग गया था ऐसा पॉसिवल है क्या और फिर अब उसको सजा मिल गई क्या सजा दे गई उमर कैद की सजा तो एक गरीब आदम को पकड़ा गया जो सही माईने में कल्पिट थे उनको नहीं पकड़ा गया पर यह किसके सामने हुआ अदालक के सामने वहाँ भी तो कोई रहे होंगे न वहाँ भी तो कोई न्याय करने वाला होगा तो आज की न्याय वर्स्ता और सिरसार सुरी की न्याय वर्स्ता में यही अंतर था वो बोलता था कि कानुन से तुम अच्छे से जो है इस कारे को कर दो तो मा लीजिए तुमने पुन्य कमाले तुम धार्मिक हो गए तो ये ये उसका पांचवा पार्ट फिर छटा था पुलिस पर बन था देखिए सिकदार ए सिकदारान जो सरकारों में सबसे ब करते हैं तो उस समय से ये प्रता चली आरे दिखी आज भी पुलिस जो है अपने ही प्रांतों में जो है वो कारे करते है किसके लिए सांते बनायव रखने के लिए यदि कोई अधिकारी चोरी करता था तो जो अधिकारी उसको अगर नहीं पकड़ पाता था तो याद रखन बदल गई है तो इस तरह का नियम जो है वो किसने स्थापित किया था सेर्शासुरी ने साथ माता जासुसी विवाग देखे जासुसी जो विवाग था वो इतना अब गर हम कहके कि उसने इसलिए स्थापित किया था क्योंकि समराज्य की मजबूती जासुसी विवाग पर ही कि भाई अच्छा किसी ने कह दिया भाई राजा गलत हो गया है आजकल ऐसे गलत कार करने लगा तो उसका मतलब यह नहीं कि फांसी पर लटका दो उसका कारे सिर्फ इतना होता कि उसको मालूम हो गया कि अगर वो कह रहा तो किसी वज़ा से ही कह रहा होगा उस तहह तक जाना उसकी खोज करना और उसको दूर करना तो इस समराज्य के मज़बूती के लिए जासुष्वी भिभाक की स्थापना की हुई थी फिर आता है आठवा लोककल्यान के कारे यह की बड़ा इपॉर्टनेट लोककल्यान के कारे हमने जो है जीटी रोड के बारे में पढ़ लिया हर किनारे के उपर जो है सराय बनी हुई थी आठ मिल की दूरी के उपर और इसमें निर्धनों विद्वाओं इसके लावा इसके जो और कारे का है निर्धनों विद्वाओं सिक्षा संस्थानों और विद्वानों को भी दान देना का कारे किया ताकि जो विद्वान लोग अपनी विद्वता को बनाए रखें, शिक्सा संस्थान जो है बच्चों का अच्छी शिक्सा दें, तो इस परकार से कारे विए उसने किये, समझे निवात? तो इस परकार से ये लोकल लर्ण के कारे, फिर नहुं आता है व्यापार और वर्णी जियों को प्रोशान जाने, य या साधनों का विकास करना, जैसे कि हमने पात की साधन कैसे होगे, सरायं स्थाफित हो कर दी गई, रोड तो बन गए, सरायं भी स्थाफित है, क्यों भई? व्यापारी अगर जो है कही रेस्ट करेगा, तो जुरूरी है समान कि उसकी सरक्षा मिले, सांती बनी रहे, जहां पर सांती ही स्थाफित नहीं, वहाँ पर व्यापार कहां चलेगा, तो व्यापार के लिए पैसा नहीं लगाएंगे लोग, तो कहां से जो है वो व्यापार बढ़ेगा, तो व्यापार और वानिजीय को प्रोसान किसने दिया, सिर्शास दोरी ने, और ऐसा उसने बहुत सार और चांदी के भी सिक्के चलाए देखी बड़ी वेल्यू के सिक्के चलाए 2000 के नोट आने से क्या हुआ कि कम जगा में बहुत बड़ा आप चो है वो डील कर सकते हैं 2000 रुपए देखी एक नोट डाला जेव में कोई ज़्यादा भारी वेनी ज़्यादा कुछ नहीं और जल्दी से समय भी पसता है और तो इस परकार से इसका मतलब सोने और चांदी के सिक्के चलाने का मतलब था कि कहीं कहीं वेपार तो था वो इतना प्रोग्रसिव था कि इन्हों बड़े सिक्के भी चलाने पड़े बड़े बज़न के सिक्के या ज़्यादा महंगे सिक्के भी चलाने पड़े हो गया समझाएगी बात अगे आता है दसमा भोराजसवसंसवंदी सुधार दिखे बड़ा धूरदशी सासक उसने क्या किया कि केवल मातर मालबा और राजपुताना को छोड़कर दो जगाओं को छोड़कर उसने जितनी भी उसकी जमीन थी ना कृशी योग जमीन उसको उसने जो है वो नपवाया आधरकनाप पूरी जो जितने भी भूमी थी उसे नपवाया और तीन भागों उससे डिवेयाड कर दिया पही है तेन भागी है एक था उत्तम एक था मद्यण और एक घटिया उत्तम मतलब जिसमें हर वर्ष कृष्षी होती थी और वो सबसे उत्तम सबसे बढ़ी आती थी मध्या का मतलब जाया है कि साल में लगवग एक ही फसल आती थी दो फसले नहीं आती तो उत्तम में दो फसले भी आती थी घटिया होगी जिसमें जब साल या दो साल के बाद एक त्यूंकि वह उससे पहले क्या था, कि वह सभी को जमीन दे दी गई है, लेकिन घटिया वाले के पास जो है कम अनाज पैदा हो रहा तो भी उससे तो उतना ही लिया जा रहा है, यहां मजे ले रहे हैं उत्तम वाले, और घटिया वाले बिचारों को दिक्कत आ गई, तो इसलि मतलब अगर तीन किलो जो अगर धान जो पैदा हुआ है तो दो किलो जो है उसकी शान के पास रहेंगा और एक किलो किसके पास चला जाएगा सरकार के पास लगाँ पता तो एक बड़ा तीन भाग जो हो रखा गया लगान का जिसे वो नगद भी दे सकता था पैसे के तौर पे तो वो अनाज भी दे सकता था, फिर आता 11,ram, सेनिक सुधार, सेनिक सुधार में उसने सबसे पहले क्या किया, कि अपने सेनिकों को उसने तीन भ़ागों में बांटा, एक थे घुड स्वार, दूसर था हाथी, और पैदल आ खना गुड स्वार, हाथी और पैदल, उसकी सैना में लगए एक लाख पचास अजार स्वार थे स्वार मतलग हुड स्वार की बात करें पैदल थे 25 अजार और 5 अजार हाथी थे और इसके लावा तोफेम भी थी लेर हो गया ये सारी इसकी सैना थी तो सैनिकों को हमेशा वो परवा करता था याद रखला मोदी जी कई बार जो है वो कभी खास मौके को पर कहां पहुंच जाते हैं उनके पास जम्वण कास्मीर कई के जगा जो अलदाक में जाकर पहुंच जाते हैं तो क्या होता भई इससे भरोशा काइम होता है सैनिकों को लगता है कि कोई न और कोई जो सेरसा सुरी थे, वो अपने सैनकों की प्रवाहा करता था, सुक्तुक में उनका साथ देता था, तो इसलिए सैनिक भी उसके सुक्तुक में हमेशा खड़े रहते थे, हमेशा प्राण नुशावर के लिए खड़े रहते थे, तो भई, क्यों नहीं विजय हासिल करेगा फिर सेनेक को लगातार प्रस्षिक्षन मिलता रहता था उनको अच्छे से युद किया जा सके घोडा दागने की वैवस्था और सेनेकों में रखने की 복स्था धेकि घोडा दागने की विश्क्षिण इसलिए सुरू ही टाकि पतातों लगे घोडा किसका है पहले यही पता गोड़ा किसी दूसरे से बिला सकते ही तब वैसे एक एक जम्पल मैं देता हूँ कि प्राइविट स्कूल में कई बार इंस्पेक्शन के लिए हम जाते हैं तो वहाँ पर जो लैब नहीं होती है लैब के लिए जो बहुत सारे जो है लैब चली कमरा तो है लेकिन कमरे में जो ह वहां पर क्या नहीं है अकुبमेंट नहीं है तो वह क्या करते है किसी दुसरे स्कूल भाई आज हमारा इंस्पेक्शन है प्लीस एक अपने अकुबमेंट दे दीज़े तो सारा समान वहाँ से लाया और रख दिया कभी कट का निशार है सर के उपर यह वव्वस्ता कब से सुरूँ अभे ही सेसासुरी से शुरूँ है और इसको शूरू करने वाला याद रखना अलाओदीन पूछा जाता कि इस बाघ ठक गया बाबा अब आज का विचार जो अंतीम है थ्यान रखना आज इसी पर जो है समंदित है रिष्टे और पौधे दोनों एक जैसे होते हैं लगा के भूल जाओ तो दोनों ही सुख जाते हैं तो इसलिए अपने रिष्टों का और पौधों का तो विशिश ध्याम रखिए क्योंकि हमारा environment लगातार खराब हो रहा है हमारा घर का environment रिष्टों के कारण खराब हो रहा है दोनों का ही ख्यार रखिए और अच्छे से रहिए बर्स्ती से रहिए स्वस्त रहिए इनी सब्दों के साथ आपने मुझे थ्याम से सुना उसके लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यावाद थैंक यू बच्चो बाई बाई